Students welcome back to the channel. तो इस वीडियो में हम आप सभी के साथ डिस्कस करने वाले हैं नीट फर्स्ट राउंड counselling के बारे में, कौन कौन स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है, क्या ऑफिशियल वेबसाइट है, कंप्लीट मैं आप लोगों को जो है बताऊंगी कैसे आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले एलिजिबिलिटी जान लेते हैं कि नीट फर्स्ट राउंड counselling में कौन कौन स्टूडेंट्स यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो वही स्टूडेंट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं जो यहाँ पर नीट जो है क्लियर कर चुके हैं, जिन जिन्होंने जो है एक पासिंग मार्क्स एक्वायर किए हैं, जो कि एनटीए ने यहाँ पर स्कोर किए हैं, वो स्टूडेंट्स यहाँ पर सभी के सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर पार्टिसिपेट कर पाएंगे फर्स्ट राउंड counselling में। मैं आप लोगों को बता देती हूँ वो मार्क्स जो कि एनटीए ने डिसाइड किए हैं, that is passing marks. अगर आप लोगों के इतने मार्क्स हैं तो आप लोग जो है फर्स्ट राउंड counselling में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, मतलब आप लोगों ने नीट क्लियर किया है। तो अगर आप लोग जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप लोगों के मार्क्स होने चाहिए वन थर्टी एट एंड इससे ज़्यादा। अगर इतने आप लोगों के मार्क्स हैं तो आप लोग NEET UG first round counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इतने ही मार्क्स आप लोगों को ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से चाहिए। अगर आप लोगों की ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से 138 एंड से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आप लोग जो है ये फर्स्ट राउंड counselling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बात करें एससी और एसटी कैटेगरी के बारे में, अगर आप लोगों के एससी और एसटी कैटेगरी से मार्क्स जो है 108 हैं और इससे ज़्यादा मार्क्स हैं तो आप लोग जो है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। UG medical counselling first round में जो है आप लोग पार्टिसिपेट कर पाएंगे। तो ये है एलिजिबिलिटी, ये ये जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलो मैं आप लोगों को step by step यहाँ पर बता दूं कैसे आप लोगों को मेडिकल counselling कमेटी में या फिर नीट यूजी के काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना। तो चलो चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट भी, अब मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, step by step process भी बताऊंगी। तो मैं बता दूं, सबसे पहले आप लोगों को आ जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पर, that is medical counselling committee MCC की ऑफिशियल वेबसाइट है students, M C C dot N I C dot in. और किसी भी वेबसाइट पर आप लोगों को काउंसलिंग नहीं करनी है, या फिर आप लोगों को और कोई वेबसाइट जो है बोले कि काउंसलिंग के लिए, तो वो यहाँ पर स्टूडेंट ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है। मैं आप लोगों को बता दूँ official website M C C dot N I C dot in है। यहाँ पर आप लोगों को आ जाना है, मेडिकल counselling कमेटी आप लोगों को दिख जाएगा। आप लोगों को थोड़ा सा जो है स्क्रॉल डाउन करना होगा एंड आप लोग स्क्रॉल डाउन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप की काउंसलिंग रहेगी, जैसे कि एम डी एस काउंसलिंग हो गया, पीजी मेडिकल काउंसलिंग हो गया, सुपर स्पेशलिस्ट काउंसलिंग हो गया। आप लोगों को जो करनी है काउंसलिंग वो है यूजी मेडिकल काउंसलिंग। तो यूजी काउंसलिंग जो रहेगी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना, that is red colour के बटन पे आप लोगों को जो कि फर्स्ट बिल्कुल फर्स्ट में आप लोगों को दिख जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को सिंपली जो है टैप कर देना है स्टूडेंट्स। Then आप लोग यहाँ पर टैप करने के बाद नेक्स्ट पेज पे मूव करेंगे। Then आप लोगों को यहाँ पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन और सीट मैट्रिक्स दोनों यहाँ पर नोटिफिकेशन मिलेंगे, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर बता रखा है जितने भी जो नीट हैं, जिन जो नीट के स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पर M B B S B D S में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उन सभी के लिए ये काउंसलिंग जो है कंडक्ट करवाई जा रही है। तो इसमें आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो आप लोग जो है ये जो जितने भी टर्म्स एंड कंडीशन है आप लोग पढ़ सकते हैं एंड आप लोग देख सकते हैं online counselling will be available soon. यहाँ पर जो ऑनलाइन काउंसलिंग रहेगी वो बहुत ही जल्दी यहाँ पर लिंक एक्टिवेट होगा। स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को बता दूँ यहीं पर होने वाला है। जब यहाँ पर लिंक एक्टिवेट होगा मैं आप सभी के साथ जो है शेयर भी करूँगी। डायरेक्ट आप लोग लिंक से अप्लाई कर पाएंगे, ज़्यादा समय नहीं है अभी, आप लोगों का लिंक जो है बहुत ही जल्दी एक्टिवेट हो जाएगा। तो ये थी कंप्लीट प्रोसेस, ये थी ऑफिशियल वेबसाइट, मैंने आप सभी को बताया। अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप लोग comment सेक्शन में बताइए, मुझसे पूछ सकते हैं comment सेक्शन में, मैं आप लोगों का ज़रूर रिप्लाई करने की ट्राई करूंगी। मिलेंगे एक नेक्स्ट और न्यू अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.